नमस्कार, Apka Akhbar के YouTube channel पर आपका स्वागत है। मैं हूं प्रदीप सिंह। परिस्थितियां बदल जाएं, साथ बदल जाए, माहौल बदल जाए, ज़रूरतें बदल जाएं, कुछ भी बदलता रहे, परिवर्तन इस जगत का नियम है। लेकिन कुछ लोग हैं जिनकी फितरत नहीं बदलती। जो फितरत अगर आपकी जो है आपका स्थायी भाव बन गया है, आपका स्वभाव बन गया है, तो वो बदलना मुश्किल होता है। बिहार के मुख्यमंत्री NitishKumar का हाल कुछ वैसा ही है। उनको ऐसा लगता है कि थोड़े-थोड़े समय पर इस बात की तलब उठती है उनको जैसे कि बहुत दिन हो गया हमने पाला नहीं बदला। तो उनको आरजेडी के लोगों ने जो नाम दिया था पलटू राम, वो उस पर खरे उतरने के लिए बराबर प्रयास करते रहते हैं। अब नया प्रयास शुरू हुआ है। 2020, 2020 का जो विधानसभा चुनाव हुआ, उसके बाद से NitishKumar की स्थिति लगातार खराब होती जा रही है। खराब होती जा रही से मेरा मतलब है उनकी पार्टी पर, उनकी सरकार पर पकड़ ढीली होती जा रही है, उनका रवैया बड़ा जो है अजीब सा होता जा रहा है, उनके अंदर चिड़चिड़ापन बढ़ गया है, बहुत जल्दी जो है टेम्पर लूज़ कर जाते हैं। क्या कर रहे हैं ये समझना मुश्किल होता है। लेकिन अब धीरे-धीरे समझ में आने लगा है कि वो दरअसल तैयारी कर रहे हैं एक बार फिर एनडीए से निकलकर LaluPrasadYadav के गले लगने की। अब आप देखिए, कल यानी फ्राइडे को दो घटनाएं हुई। एक, LaluPrasadYadav को चारा घोटाले के आखिरी मामले में जमानत मिल गई। तो जमानत मिल गई तो वो एक आध दिन में बाहर आ जाएंगे। अभी एम्स में इलाज चल रहा है, दिल्ली में ही है एम्स में, वहाँ से घर चले जाएंगे। LaluPrasadYadav को बेल मिलना और NitishKumar का आरजेडी यानी राबड़ी देवी के इफ्तार की दावत में जाना, ये इत्तेफाक नहीं है। बेल तो मिली अदालत से, उसकी तारीख तो पहले से तय थी फैसले की, मालूम था कि आज फैसला आएगा, और उसी दिन इफ्तार की दावत रखी गई। इससे पहले NitishKumar ने मुख्यमंत्री के रूप में भी इफ्तार की दावत दी, उसमें LaluPrasadYadav के परिवार के सदस्य नहीं गए, लेकिन उनके इफ्तार के बुलावे में, दावत में NitishKumar, बगल में ही घर है उनका, जो मुख्यमंत्री आवास है, जो राबड़ी देवी का आवास है, वो अगल-बगल ही है, तो पीछे का दरवाज़ा खुलवा कर वो पैदल वहाँ पहुँच गए। चार साल बाद LaluPrasadYadav के परिवार के किसी फंक्शन में NitishKumar गए। इससे पहले वो तेज प्रताप यादव की शादी में गए थे 2018 में। तब से अब तक वो किसी फंक्शन में, पारिवारिक समारोह में शामिल नहीं हुए।
तेजस्वी यादव, तेज प्रताप यादव। तेज प्रताप यादव ने तो इंटरनेट पर और सोशल मीडिया पर एक बोर्ड लगा दिया कि NitishKumar के लिए नो एंट्री है महागठबंधन में। तेजस्वी यादव बार बार कहते रहे हैं कि किसी भी सूरत में NitishKumar का साथ वापस नहीं हो सकता। और राबड़ी देवी तो उनका गुस्सा तो चरम पर था, उन्होंने कहा घर में घुसने नहीं देंगे, मारेंगे अगर आएंगे तो। और कल जो दृश्य था वो लग रहा था कि जैसे परिवार का मिलन हो रहा, बिछड़े हुए लोग मिले हों। राबड़ी देवी जहां NitishKumar बैठे थे वहीं पर राबड़ी देवी, तेज प्रताप यादव, तेजस्वी यादव, मीसा भारती, तेजस्वी यादव की पत्नी, ये सब लोग अगल-बगल के सोफे पर बैठे हुए और बातचीत कर रहे थे। और बातचीत ऐसे हो रही थी जैसे परिवार के सदस्यों में होती है। यानी वो जो तलखी थी, वो जो विरोध था NitishKumar का, वो ख़त्म हो चुका है। NitishKumar ने जानबूझकर ये काम किया, वो मैसेज दे रहे हैं भारतीय जनता पार्टी को, इसलिए कि अगले दिन यानी आज शनिवार को पटना पहुंचे हैं केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह। वो वीर कुंवर सिंह के विजयोत्सव समारोह में भाग लेने के लिए जा रहे हैं। पटना से जाएंगे भोजपुर। भोजपुर जिले में दुलौर में कार्यक्रम रखा गया है। आज ही के दिन वीर कुंवर सिंह जो है वो अंग्रेज़ों से मोर्चा जीतकर, लड़ाई जीतकर अपने किले में लौटे थे। अठारह सौ सत्तावन की बात है, 1857 की। और इसको विजय उत्सव के दिवस के रूप में मनाया जा रहा है। बीजेपी ने तय किया है कि एक वर्ल्ड रिकॉर्ड स्थापित किया जाएगा तिरंगे झंडे के साथ समारोह का। उसकी अध्यक्षता करने के लिए अमित शाह जा रहे हैं। अब आप NitishKumar का देखिए दोहरापन, वो दोनों तरफ खेलते हैं और आखिरी समय तक खेलते रहते हैं और आखिरी मौके पर जिसके साथ हैं उसको धता बताते हुए कूद जाते हैं दूसरी तरफ। जो साथ में खड़ा है वो अचानक देखता है कि अरे गायब हो गए, तो वही करने वाले हैं। अब आप देखिए, कल गए वो राबड़ी देवी के इफ्तार की दावत में, वहाँ पर हुजूर ने खजूर खाया और ये ये संकेत पूरे राजनीतिक हलकों में चला गया कि NitishKumar और LaluPrasadYadav के परिवार में संबंध ठीक हो गए हैं, सामान्य हो गए हैं। वो जो तलखी थी, वो झगड़ा था, जो नाराज़गी थी, वो ख़त्म हो गई है। और ये ये इसका इशारा पिछले कुछ दिनों से मिलने लगा था। अब इसके बाद क्या किया NitishKumar ने, आज जब केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह पटना पहुंचे तो पटना एयरपोर्ट पर उनको रिसीव करने गए।
जो प्रोटोकॉल है उसके तहत किसी केंद्रीय मंत्री को रिसीव करना मुख्यमंत्री के प्रोटोकॉल में नहीं आता है। केवल एक प्रोटोकॉल है कि जब भी प्रधानमंत्री या राष्ट्रपति आएंगे या किसी भी राज्य में, तो वहाँ के मुख्यमंत्री और राज्यपाल दोनों एयरपोर्ट पर उनको रिसीव करने आएंगे। लेकिन ये प्रोटोकॉल की परवाह न करते हुए NitishKumar गए वहाँ। किस लिए गए? धोखे में रखने के लिए। ये, ये, ये दोहरा संदेश देने के लिए कि हम जा भी रहे हैं लेकिन हम बताएंगे नहीं कि जा रहे हैं, ये हवा नहीं लगनी चाहिए कि हम जा रहे हैं। तो दोनों पाले में पाला बदलते रहते हैं। तो जब तक आखिरी छलांग नहीं लगाएंगे तब तक वो इस तरह का काम करते रहेंगे कि दोनों पाले में दिखे। NitishKumar दरअसल चुनाव नतीजे से, विधानसभा चुनाव के नतीजे से को कभी स्वीकार नहीं कर पाए। अब उनको लग रहा है कि चूँकि प्रशांत किशोर कांग्रेस में जा रहे हैं, एक, एक बड़ी विपक्षी एकता की कोशिश हो सकती है, तो उनको फिर अवसर नज़र आ रहा है, इसलिए वो एनडीए के खेमे से निकलना चाहते हैं। एनडीए के खेमे से निकलकर उनको लगता है कि एक बार फिर अगर LaluPrasadYadav के साथ गए तो उनका मुख्यमंत्री का पद बना रहेगा। यहाँ रहते हुए उनको रोज़ इस बात का डर रहता है, इस बात की आशंका रहती है कि कब उनका मुख्यमंत्री का पद चला जाएगा और वो मुख्यमंत्री बने बिना, मुख्यमंत्री रहे बिना अब रह नहीं सकते। राजनीति से या सत्ता की राजनीति से संन्यास की बात तो छोड़िए, कुछ समय तक अलग रहना भी उनको मंजूर नहीं है। एक बार उन्होंने करके देख लिया है और उसका, उसका नतीजा उनको पता है कि क्या होता है। तो NitishKumar भारतीय जनता पार्टी के लिए दिन पर दिन बोझ बनते जा रहे हैं, ये मैं बात काफ़ी समय से कह रहा हूँ। अब समय आ गया है कि बीजेपी को अगर, जिसको कहते हैं कि नुकसान कम करना, अगर वो करना चाहती है, नुकसान तो NitishKumar लगातार कर रहे हैं, वो ऐसे काम कर रहे हैं जिससे बीजेपी का नुकसान हो। अभी बोचहा विधानसभा का उपचुनाव बीजेपी हारी है, उस पर सुशील मोदी का एक ट्वीट आया कि इसकी समीक्षा होनी चाहिए कि क्यों 2019 की तरह से एनडीए के बीच के घटकों में तालमेल नहीं था, और इस हार की समीक्षा होनी चाहिए। इसके अलावा एमएलसी के चुनाव में भी जो परफॉर्मेंस अच्छी नहीं रही उसकी भी समीक्षा होनी चाहिए। उस पर पत्रकारों ने पूछा तो उन्होंने कहा हमसे क्या मतलब। मतलब सवाल सुशील मोदी ने एनडीए का उठाया था, बीजेपी का नहीं सर। तो अगर एनडीए के सवाल पर आप कहें कि हमसे क्या मतलब, तो मतलब संकेत बड़े साफ है। NitishKumar किसी भी दिन बीजेपी को छोड़कर जा सकते हैं। अच्छा होगा बीजेपी के लिए। देखिए, ये जो विधानसभा है इसमें सरकार उसी पार्टी की बनेगी या उसी गठबंधन की जिसमें NitishKumar होंगे।
जिस तरह का विधानसभा का गणित है उसमें और कोई सरकार बन नहीं सकती है। अगर NitishKumar छोड़कर चले जाएंगे एनडीए तो बीजेपी की सरकार किसी भी सूरत में नहीं बन सकती है। तो बीजेपी को अगर विपक्ष में रहना है, विपक्ष का स्पेस लेना है, तो अच्छा है कि NitishKumar से प्रोएक्टिव होकर अपनी पहल पर छुटकारा पा ले, क्योंकि NitishKumar के साथ रहने के कारण बीजेपी का वोटर लगातार नाराज़ हो रहा है और वो सज़ा NitishKumar से ज़्यादा बीजेपी को दे रहा है। तो अगर बीजेपी ने ये तय न कर लिया हो, ख़ासतौर से बिहार बीजेपी की बात कर रहा हूँ, अगर उसने तय न कर लिया हो कि NitishKumar के साथ सती होना है हमको, तो NitishKumar से छुटकारा पाने का समय आ गया है। और अगर इसमें जितने भी दिन, जितने भी पल देर हो रही है, उतना बीजेपी का नुकसान हो रहा है। NitishKumar को मालूम है कि वो अगर उधर जाएंगे तो ये आरजेडी को भी मालूम है, लालू प्रसाद को मालूम है, राबड़ी देवी को मालूम है, तेजस्वी को मालूम है कि सत्ता आएगी NitishKumar के आने से, और उनको लग रहा है कि NitishKumar की पारी अब बहुत लंबी नहीं होने वाली है। हो सकता है इस 2025 के चुनाव में वो सक्रिय भूमिका में न रहें, हालांकि वो चाहेंगे नहीं कि ऐसा हो, लेकिन ये ये उम्मीद पर दुनिया कायम है। तो आरजेडी को और तेजस्वी और राबड़ी देवी और लालू प्रसाद को ये उम्मीद होगी कि 2025 में उनके बेटे के लिए रास्ता खुल जाएगा और अभी 2025 तक सरकार रहेगी तो उसका फ़ायदा मिलेगा। इसलिए ये जो दोस्ती, ये जो संबंध, जो हंसी ठट्ठा दिखाई दिया आपको शुक्रवार को, आप मानकर चलिए कि आने वाले बदलाव का संकेत है। आरजेडी ने अपनी ओर से ये संदेश दे दिया है बड़े स्पष्ट शब्दों में, बड़े स्पष्ट तरीके से और सार्वजनिक रूप से कि NitishKumar की वापसी से उनको कोई परहेज़ नहीं है। NitishKumar वापस आना चाहें तो उनका स्वागत है। और NitishKumar ने भी इस दावत में जाकर ये संदेश दिया है कि वो आने के लिए तैयार है। मामला सिर्फ टाइमिंग का है। ये सवाल नहीं है कि NitishKumar जाएंगे कि नहीं जाएंगे, ये ये सवाल ख़त्म हो चुका है। अब सवाल इतना है कि NitishKumar कब जाएंगे और किस मुद्दे पर जाएंगे। वो मुद्दा ढूंढेंगे, वो मुद्दा खोजने की कोशिश करेंगे और उनके उनके सामने जो मुद्दा है, मुद्दे अभी जो सामने दिखाई दे रहे हैं, वैसे तो कोई भी मुद्दा बनाकर जा सकते हैं, दो मुद्दे, एक उनका पुराना राग जो है बिहार को विशेष दर्जा दिलाने का, और दूसरा वो कह सकते हैं कि हम तो आए थे कि डबल इंजन की सरकार होगी, उसमें हमको विशेष दर्जा मिल जाएगा, बिहार को पैसा मिलेगा, संसाधन मिलेगा, लेकिन ऐसा तो कुछ हुआ नहीं। दूसरा, उन्होंने जो बयान दिए हैं, जो कोशिश कर रहे हैं पिछड़ी जातियों की जनगणना का, वो मुद्दा, उस पर वो प्रधानमंत्री को चिट्ठी लिख रहे हैं, लगातार ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि हम इस मुद्दे को गंभीरता से ले रहे हैं और बीजेपी इस पर ध्यान नहीं दे रही है। तो गठबंधन तोड़ने के लिए वो इसको मुद्दा बना सकते हैं, नया मुद्दा भी ला सकते हैं। उनको अभी तक जो डर था, जो उनको आशंका थी, वो लगता है या तो वो डर इतना है कि वो दूसरा डर ख़त्म हो गया है, या फिर उनको लग रहा है कि ऐसा कुछ होगा नहीं। लालू परिवार के खिलाफ जो मामले चल रहे हैं, सीबीआई के, ईडी के, इसके अलावा आय से अधिक संपत्ति के, उसमें कुछ प्रगति नहीं हुई है। 2017 में जब उन्होंने गठबंधन तोड़ा था तो इसी मुद्दे पर तोड़ा था कि इस पर सफाई दे लालू परिवार कि उनके पास ये जो पैसा आया, उनके ऊपर जो आरोप लग रहा है भ्रष्टाचार का, उसकी सफाई दे। लेकिन अब वो सब भूल चुके हैं NitishKumar. उनके लिए अब अब जो है आरजेडी के, NitishKumar के और लालू परिवार के दाग उनको अब अच्छे लगने लगे। उन दागों से अब उनको कोई परहेज़ नहीं है, कोई परेशानी नहीं है, क्योंकि उन्हें लग रहा है कि अब सर्वाइवल का जो है वो तरीका ये है कि एक बार फिर पलटी मारो, एक बार फिर पाला बदलो। तो पाला बदलने के लिए NitishKumar पूरी तरह से तैयार हैं। क्या बीजेपी तैयार है? इसके संकेत तो नहीं मिल रहे। क्या बीजेपी NitishKumar के बिना चलने के लिए तैयार है? ये सवाल है बिहार में बीजेपी के लोगों का, आम लोगों का, जो NitishKumar के सुशासन को कुशासन में बदलते हुए देख चुके हैं, उनका सवाल है। उनके मन में सवाल है कि आखिर में होता ये है कि जब लोग ऊब जाते हैं तो ऐसा फैसला लेते हैं जिस पर बाद में पछताते हैं, लेकिन फैसला ले लेते हैं। तो अगर बीजेपी ने साथ न छोड़ा NitishKumar का तो कोई आश्चर्य नहीं बीजेपी के मतदाताओं का एक बड़ा वर्ग जो है निराश होकर आरजेडी के साथ चला जाए। इस आशंका से इनकार नहीं किया जा सकता। तो अब फैसला NitishKumar को नहीं करना है, अब फैसला करना है बीजेपी को कि क्या वो अपने पैरों पर खड़े होने के लिए तैयार है। इसका जवाब आने वाले कुछ समय में मिलेगा, बहुत ज़्यादा समय नहीं लगेगा इसमें। जैसा कि मैं कह रहा हूँ कि ये, ये सवाल अब ख़त्म हो चुका है कि NitishKumar जाएँगे या नहीं। सवाल सिर्फ इतना रह गया है कि कब जाएँगे और किस मुद्दे को इशू बनाकर जाएँगे। तो आज के अंक में इतना ही। अगले अंक में फिर मिलेंगे किसी नए मुद्दे के साथ। तब तक के लिए इजाज़त दीजिए, नमस्कार। आपसे अनुरोध है कि ये चैनल देखिए, शेयर कीजिए, लाइक कीजिए और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। नमस्कार।